So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे ITC लिमिटेड के बारे में और साथ ही एक ऐसे शेयर के बारे में भी बात होगी जो बिल्कुल DIVIDEND देने वाला है। तो गाइस, वीडियो को एंड तक देखना और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस, यहाँ पर ITC लिमिटेड आज बिल्कुल इसमें गिरावट नजर आई, बट गाइस वही अगर देखें तो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर तीन बड़े फर्म्स हैं जिन्होंने अच्छी रेटिंग स्टॉक में दी है और वही अगर देखें स्टॉक में आज गिरावट रही 5.40 रुपीज़ के अराउंड। स्टॉक में हमें आज गिरावट देखने को मिली है 1.38% के बेसिस पे और स्टॉक ने इस गिरावट के साथ क्लोजिंग दी है 387 रुपीज़ के अराउंड। बिल्कुल गाइस, यहाँ पर 387 रुपीज़ के अराउंड शेयर में हमें यहाँ पर गिरावट नजर आती है। सो गाइस, भले ही अब इस स्टॉक में गिरावट रही हो, बड़े जल्द ही रिकवरी भी करेगा और गिरावट आनी ही थी। पिछले कुछ टाइम से बैक टू बैक स्टॉक में तगड़े रिटर्न्स हमें जो देखने को मिल रहे थे। और वही अगर देखेगा फाइव डेज़ के टाइम फ्रेम पर स्टॉक टेन पॉइंट सिक्सटी रुपीज़ के अराउंड यहाँ पर एक ग्रोथ बताता हुआ नजर आया है। ये बढ़त ज़्यादा थी बट स्टॉक आखिर में ज़्यादा गिर गया two point eighty two percent के बेसिस पे रिटर्न्स है। और ये लेवल्स आपको ध्यान में रखने हैं जिन पे स्टॉक्स में ब्रेकआउट मिल रहा है, सस्टेन कर रहा है शेयर। और वही अगर देखें तो वन मंथ में स्टॉक यहाँ पर fifteen point sixty five rupees के अराउंड यहाँ पर आ, बिल्कुल रिटर्न देता हुआ नज़र आया है और four point twenty one percent के बेसिस पे यहाँ पर रिटर्न्स दिए। और कल ही हमने इस चीज़ को डिस्कस किया था कि स्टॉक ऑलरेडी काफ़ी हद तक ऊपर चले गया है और कहीं ना कहीं इसे सस्टेन करना ज़रूरी है। शेयर यहाँ से गिरा था, फिर यहाँ से गिरा था और इन रिजेक्शंस को इसने यहाँ पर ब्रेक किया। ब्रेक करते से ही स्टॉक ऊपर गया और सस्टेन कर रहा है और अब यहाँ से एक अच्छे रिटर्न्स स्टॉक में यहाँ पर हमें देखने को मिल सकते हैं। सो वन मंथ में अच्छे रिटर्न्स तो है ही है। साथ ही अगर बात करें तो सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर fifty six point ten rupees के अराउंड स्टॉक में बढ़त देखने को हमें मिल जाती है। और साथ ही अगर बात करें तो साइडवेज शेयर चल रहा है और ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में और भी बड़ी बढ़त देखने को हमें मिल सकती है। Sixteen point ninety five percent के बेसिस पे शेयर में बढ़त देखने को हमें मिल जाती है। यहाँ पर वॉल्यूम की बात कर लेते हैं गाइस। वॉल्यूम देखा जाए तो 99 लाख के अराउंड की डिलीवरीज यहाँ पर ITC में यहाँ पर उठाई गई है, जो काफ़ी बड़ा आंकड़ा है, काफ़ी बड़ा यहाँ पर नंबर्स है 99 लाख के अराउंड। और कल भी अगर देखें तो कल का जो ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिला था वो यहाँ पर था 94 लाख के अराउंड का। बिल्कुल 94 लाख के अराउंड की यहाँ पर डिलीवरीज उठाई गई थी और 54 लाख का यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी था। तो बिल्कुल यहाँ पर हाई वॉल्यूम के साथ शेयर्स को यहाँ पर बाई किया जा रहा है। तो ये कुछ चीज़ें भी यहाँ पर देखने को हमें ITC में मिल जाती हैं।
सो गाइज वही अगर देखें तो यहाँ पर तीन बड़े जो फर्म्स हैं उनकी ओर से तीन यहाँ पर बड़े टारगेट्स दिए जा रहे हैं। तो इन तीन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है कि ITC यहाँ पर 400 के लेवल को टच करेगा ही करेगा। सो यहाँ पर अगर आप देखोगे जो पहला फर्म है जिसका नाम है प्रभुदास लीलाधर। सो प्रभुदास लीलाधर की ओर से भी यहाँ पर एक अच्छा टारगेट दिया जा रहा है। 438 रुपीज़ के अराउंड का ये टारगेट हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। वही अगर बात करें जो सेकेंड फर्म है वो है शेयर खान। शेयर खान की ओर से यहाँ पर 450 रुपीज़ के अराउंड का टारगेट हमें देखने को यहाँ पर मिलता है। और साथ ही जो यहाँ पर थर्ड स्टॉक है हमारा वो है ICICI, यानी सॉरी गाइस थर्ड फर्म है जो हमारा ITC के लिए टारगेट 450 रुपीज़ का दिया जा रहा है। और बिल्कुल गाइस आईसीआईसीआई डायरेक्ट भी यहाँ पर तगड़ी रेटिंग स्टॉक में दे रहा है। सो गाइस यहाँ पर बिल्कुल जो इसका SHARE PRICE है वो बिल्कुल आगे बढ़ेगा ही बढ़ेगा और काफ़ी टाइम बाद गिरावट आई है, उससे हमें डरना नहीं है। और थोड़े बहुत करेक्शन स्टॉक्स में होते हैं। और आज ख़ास बात मार्केट गिरा था, यहाँ पर अगर देखें इसका जैसे भी यहाँ पर एफएमसीजी सेक्टर भी गिरा है। 78% जो लोग हैं स्टॉक में बाय करने के लिए कह रहे हैं, जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े नज़र आते हैं उसमें 78% लोगों की ओर से स्टॉक में हमें बाय करने के लिए कहा जा रहा है। वही अगर देखें गाइस तो 5% लोग और हैं जो स्टॉक में हमें होल्ड करने के लिए कह रहे हैं, 5% लोग और हैं जो हमें होल्ड करने के लिए कह रहे हैं। यानी टोटली अगर आप देखोगे तो इस शेयर में आपको 83% लोग बिल्कुल पॉजिटिव नज़र आते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है, बिल्कुल 83% लोग यहाँ पर आपको पॉजिटिव नज़र आते हैं। और गाइस वही अगर आप देखोगे तो 17% लोग यहाँ पर हमें सेल करने के लिए भी इस शेयर में कह रहे हैं, तो भी एक एक चीज़ हमें देखने को मिल रही है। अब बात करेंगे लेवल्स की। सो लेवल स्टॉक में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। लेवल्स अगर देखें तो यहाँ पर कल हमने एक चीज़ डिस्कस की थी, इस रेंज को जो हमने ऊपर ट्रेड लाइन बनाई है, एक रिजेक्शन, स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन लेवल हम इसे कहेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने क्लियर कर दिया था कि अगर ब्रेकआउट मिलता है तो हाई वॉल्यूम के साथ मिलना चाहिए, वॉल्यूम तगड़ा रहेगा ऊपर की ओर, तो बिल्कुल स्टॉक में एक बड़ी रेंज देखने को मिलेगी, क्योंकि ये पैटर्न बन रहा था एक्सेंडल टाइप ट्रायंगल। बट यहाँ पर यहाँ से रिजेक्शन नहीं है, पिछले कुछ ट्रेडिंग सीजन से इस पर्टिकुलर लेवल से रिजेक्शन हमें मिले हैं, खासकर यहाँ से रिजेक्शन मिला, फिर यहाँ से रिजेक्शन मिला, फिर यहाँ से रिजेक्शन मिला, तीन बार स्टॉक में यहाँ पर रिजेक्शंस मिले, फिर यहाँ पर सपोर्ट देखने को मिलता है, फिर सपोर्ट देखने को मिलता है, और आखिरकार इस लेवल से रिजेक्शन लिया और इस ट्रेड लाइन को इसने ब्रेक किया और बिल्कुल फॉल हमें देखने को इसमें मिला है। सो बिल्कुल इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। बिल्कुल एक गिरावट नज़र आई है इस शेयर में।
बट कहीं ना कहीं गिरावट के बावजूद इस ट्रेड लाइन पे इसने सपोर्ट लिया है, जो बिल्कुल यहाँ से आप देख सकते हो गाइस, इस लेवल पे, इस रेंज पे कई बार सपोर्ट ले चुका है। तो सडन इसने सपोर्ट भी लिया है, तो इस चीज़ को भी आपको पॉजिटिव वे में लेना है गाइस, और बिल्कुल यहीं पर स्टॉक ऊपर की ओर भी जा सकता है। और ये रेंज भी जैसे मैंने बताया कि ये कई ट्रेडिंग सीजन से गिर रहा है, यानी आप देख सकते हो एक बड़ी गिरावट यहाँ से आई थी स्टॉक में, बिल्कुल यहाँ से गिरा था, फिर यहाँ से गिरा, फिर यहाँ से गिरा, फिर यहाँ से गिरा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स है जहाँ से स्टॉक गिरा, फिर ब्रेकआउट में मिला था, फिर ऊपर की ओर गया। यहाँ पर एक रेंज इसने क्रिएट की थी जहाँ पर ब्रेकआउट के बाद स्टॉक कंटिन्यू ऊपर की ओर गया था। और अब अगर देखेगा इस तो कहीं ना कहीं ये शेयर यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, तो बिल्कुल इसी रेंज पे सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाने की पूरी कोशिश करेगा। यहाँ से अच्छे रिटर्न्स हमें स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं, तो इन चीज़ों का भी आपको ध्यान रखना है। और बड़े टाइम फ्रेम पर अगर देखेगा तो एक और एक चीज़ मैं बताऊँगा जहाँ से यहाँ पर यहाँ पर ये लेवल रिजेक्शन लेवल है, इन पर जब हमने ट्रेड लाइन बनाई तो हमने एक चीज़ और कही थी कि यहाँ से भी रिजेक्शन हमें मिल सकता है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट भी है। तो अगर गिरावट आती भी है तो यहाँ पर काफ़ी हद तक गिर सकता है, three three seventy eight rupees के अराउंड यहाँ पर गिरावट आ सकती है, फिर यहाँ से एक बढ़त देखने को मिल जाएगी क्योंकि एक rising wedge channel type create यहाँ पर हो रहा है। और बड़े टाइम फ्रेम पर तो बिल्कुल हम पॉजिटिव है ही है, ब्रेकआउट अगर मिलता है तो बड़े लेवल यहाँ पर अचीव हो जाएंगे। सो ITC के बारे में काफ़ी कुछ बातें हमने कर ली हैं। अब बात करेंगे हमारे एक DIVIDEND SHARE की, वेसुवियस इंडिया लिमिटेड, जिसका नाम है one thousand six hundred and twenty eight rupees का शेयर है, twenty five point twenty rupees तक के रिटर्न स्टॉक ने दिए हैं, DIVIDEND भी दिया है। छब्बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस यहाँ पर फाइनल DIVIDEND है, eight point twenty five rupees के अराउंड अगर आप देखते हो तो शेयर में हमें बिल्कुल एक तगड़े DIVIDEND नज़र आ रहे हैं। I hope guys आपको ये वीडियो हेल्पफुल और अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और कोई भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करने से पहले इन शेयर्स का एनालिसिस कर लेना। Thank you.